नमस्कार राम राम कैसे हैं किसन मायों आसा करते हैं बहुत अच्छे होंगे किसन मायों फिराज रूइक ने वीडियो में प्याज के आज के ताज़ा भाव का अपडेट लेकर किसन मायों तो आज तारीख हो चुकी है 12 अगस्त 2014 से दिन सोंबार तो एक नए सब्ता की सुरु अग बंती नजर आ रही है आज दिल्ली आजात पुर्मणी में कम्पलीट अपडेट आप लोगों को इस वीडियो के माद्यम से बताएंगे अपडेट को पूरा देखे तब ही आपको पूरी जानकारी मिलेगी चैनल पर पहली बार है क्रिप्यकर के चैनल को सब्सक्राब पहले तो बात करेंगे आमदनी की जैसा कि आमदनी आज कि सर्मयों 35-40 गाडियों के बीच में पहुंची है और टोटल अगर हम उपर नीचे और बैलेंस को मिलाकर बात करें दिल्ली आजात पुर्मंडी में गाडियों की 80-90 गाडियां विक्री के लिए खड़ी हैं और प् कि सर्मयों उन्हें भी 25 पैसे से लेकर 50 पैसी की तेजी आज दिल्ली आजात पुर्मंडी में प्याज के भाव में नजर आ रही है तो सबसे पहले आज कि सर्मयों बात करेंगे राजिस्तान के प्याज की तो राजिस्तान के प्याज आज दिल्ली आजात पुर्मंडी में क किसनमायों सुभे सुभे जो भाव राव आपका 32 रुपए से लेकर 34 रुपए परती किलो के बीच में और किसनमायों जो हलके बाले माल हैं राजिस्तान के उनकी पोजीशन आज किसनमायों 28 रुपए से लेकर 31 रुपए परती किलो के बीच में किसनमायों इसके साथ साथ बा बाले माले हैं मीडियम साइज के और गोल्टा-गोल्टी मिक्स बाले वो आपके 30 रुपए से लेकर 31 रुपए परती किलो के हिसाब से किसनवायों बात करेंगे इसके साथ-साथ मद्धि प्रदेश के प्याज की तो आज दिल्ली आजातपुर्मंडी में मद्धि प्रदेश क प्याज की जो क्वाल्टी है किसनवायों वो ठीक ठाक पहुंची है और मद्धि प्रदेश के प्याज की पोजीशन आज जो रही दिल्ली आजातपुर्मंडी में किसनवायों 33 रुपए से लेकर 34-35 परती किलो के हिसाब से और जो हलके वाले यानि मीडियम साइज किसनवा किसनवायों उनका भाव आज 35 रुपए से लेकर 36 रुपए परती किलो के हिसाब से किसनवायों इसके असासाथ बात करें जो मीडियम साइज वाले प्याज है उनका आज दिल्ली आजातपुर्मंडी में पोजीशन जो रहा किसनवायों वो 30 रुपए से लेकर 31-32 रुपए करें किसनवायों तो अगर हम प्याज के भाव की बात करें दिल्ली आजातपुर्मंडी में तो 12-75-30- तेरा सरुपय प्रतिम मन के इसाब से दिल्ली आजातपुर मंडी में आज प्याज के रेडर किसनमयों गराकी की बात करें तो गराकी जैसा कि आज बढ़िया देखने को मिल लए दिने सोंबार का किसनमयों गराकी जो है सुबह सुबह बढ़िया देखने को मिल लए और जो ब वीडियो के माध्यम से दिया धन्यवाद